स्वागत है आप सबका Live Law की इस खास पेशकश Courts Today Hindi में, जहां हम आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताज़ा अपडेट्स देंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक तो मिल ही जाएंगे, तो जरूर जाइए Live Law Hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। दिल्ली की एक अदालत ने कथित शराब नीति घोटाला मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सोमवार को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को 15 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया। उन्हें 21 मार्च की रात को गिरफ्तार किया गया था। राउज एवेन्यू कोर्ट की विशेष सीबीआई न्यायाधीश कावेरी बवेजा ने ईडी द्वारा आगे की रिमांड की मांग नहीं करने के बाद यह आदेश पारित किया। ईडी के वकील ने कहा, हम न्यायिक हिरासत की मांग कर रहे हैं जो सेंथिल बालाजी मामले में supreme court के फैसले के अनुसार आगे की हिरासत मांगने के अधिकार के अधीन है। केजरीवाल को ईडी की हिरासत की अवधि समाप्त होने पर अदालत में पेश किया गया था। 22 मार्च को ट्रायल कोर्ट ने उन्हें 6 दिन की ईडी हिरासत में भेजा था, जिसे 4 दिन के लिए बढ़ा भी दिया गया था। बीआरएस नेता K Kavitha, जो वर्तमान में शराब नीति मामले में न्यायिक हिरासत में हैं, ने सोमवार को दिल्ली की एक अदालत को बताया कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी एक उत्पीड़न एजेंसी की तरह काम कर रहा है और उसके दृष्टिकोण में कोई निष्पक्षता नहीं है। वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी विशेष सीबीआई न्यायाधीश कावेरी बवेजा के समक्ष कविता की ओर से पेश हुए थे, जो इस मामले में उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई कर रही थी। सिंघवी ने आगे कहा कि कविता को गिरफ्तार करने की कोई आवश्यकता नहीं थी और बीआरएस नेता ईडी के समन में सहयोग कर रहे थे। मामला अब 4 अप्रैल के लिए सूचीबद्ध है। केंद्र सरकार ने सोमवार को supreme court के समक्ष वचन दिया कि आगामी लोकसभा चुनावों के कारण जुलाई 2024 तक लगभग 3500 करोड़ रुपए की आयकर मांग के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी आईएनसी के खिलाफ कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं की जाएगी। भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने जस्टिस बीवी नागरत्ना और ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह की पीठ के समक्ष केंद्र सरकार की ओर से यह वचन दिया। मामले को अगली सुनवाई के लिए 24 जुलाई 2024 को सूचीबद्ध किया गया है। Supreme Court ने सोमवार 1 अप्रैल को संविधान के अनुच्छेद 145 क्लॉज 3 के संदर्भ में राज्य की उधार लेने की क्षमता पर लगाई गई सीमा को चुनौती देने वाले केरल राज्य द्वारा भारत संघ के खिलाफ दायर मुकदमे को 5 न्यायाधीशों की संविधान पीठ को भेज दिया। हालांकि उसी समय जस्टिस सूर्यकांत और के वी विश्वनाथन की पीठ ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अतिरिक्त उधार लेने के लिए राज्य द्वारा मांगी गई अंतरिम राहत पर आदेश पारित करने से इनकार कर दिया। ये भी ध्यान में रखते हुए कि संविधान के अनुच्छेद दो को अब तक शीर्ष न्यायालय द्वारा किसी भी आधिकारिक घोषणा के अधीन नहीं किया गया है। पीठ ने मामले को पाँच न्यायाधीशों की पीठ के पास भेजना उचित समझा। Supreme Court ने सोमवार 1 अप्रैल को प्रदर्शनकारी किसान शुभकरण सिंह की मौत की न्यायिक जांच के पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के आदेश का विरोध करते हुए हरियाणा राज्य द्वारा दायर एक विशेष अनुमति याचिका की सुनवाई 19 अप्रैल तक के लिए स्थगित कर दी। हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने में अनिच्छा व्यक्त करते हुए कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा कि न्यायिक जांच से हरियाणा पुलिस के खिलाफ आरोपों की निष्पक्ष जांच सुनिश्चित होगी। उच्च न्यायालय ने अपने विवेक से एक पूर्व न्यायाधीश को नियुक्त करने के बारे में सोचा है। हमें उसमें हस्तक्षेप क्यों करना चाहिए? निष्पक्ष जांच के अधिकार की भी रक्षा की जानी चाहिए। न्यायमूर्ति सूर्यकांत ने कहा, पीठासीन न्यायाधीश ने भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को मौखिक रूप से बताया, जो न्यायिक जांच के आदेश का जोरदार विरोध कर रहे थे। सिंह ने 21 फरवरी को पंजाब हरियाणा सीमा पर फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी की गारंटी वाले कानून की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन करते हुए अपनी जान गंवा दी थी। यह आरोप लगाते हुए कि हरियाणा पुलिस द्वारा चलाई गई गोली से उनकी जान चली गई, उनके परिवार ने उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया। भोजशाला मंदिर सह कमल मौला मस्जिद परिसर में सर्वेक्षण करने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को निर्देश देने वाले मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ एक याचिका में सर्वोच्च न्यायालय ने 1 अप्रैल को एक अंतरिम आदेश पारित किया कि कोई भी भौतिक उत्खनन नहीं किया जाना चाहिए। न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा और न्यायमूर्ति ऋषिकेश रॉय की पीठ ने उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाली मौलाना कमालुद्दीन वेलफेयर सोसाइटी द्वारा दायर विशेष अनुमति याचिका पर नोटिस जारी करते हुए अंतरिम आदेश पारित किया। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार 1 अप्रैल को Supreme Court से अपनी याचिका वापस ले ली, जिसमें झारखंड उच्च न्यायालय के उस आदेश को चुनौती दी गई थी जिसमें 23 फरवरी को होने वाले बजट सत्र में उन्हें भाग लेने देने से इनकार कर दिया गया था। याचिका में Supreme Court ने कानून के सवाल को खुला छोड़ दिया कि क्या हिरासत में मौजूद विधायक को विधानसभा सत्र में भाग लेने का अधिकार है। सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने कथित भूमि घोटाला मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 31 जनवरी को गिरफ्तार किया था। रांची की एक विशेष पीएमएलए अदालत द्वारा बजट सत्र में भाग लेने की अनुमति नहीं देने दिए जाने के बाद सोरेन ने उच्च न्यायालय का रुख किया था।
दिल्ली उच्च न्यायालय ने शराब नीति मामले में गिरफ्तारी के बाद प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की हिरासत में रहते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को निर्देश या आदेश जारी करने से रोकने की जनहित याचिका का सोमवार को निपटारा कर दिया। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की खंडपीठ ने केंद्रीय जांच एजेंसी से इस मुद्दे को केजरीवाल के मामले को देख रहे जिला न्यायाधीश के ध्यान में लाने को कहा। जनहित याचिका दिल्ली निवासी सुरजीत सिंह यादव ने दायर की थी, जो खुद को किसान और सामाजिक कार्यकर्ता बताते हैं। इसमें केंद्र सरकार, ईडी और दिल्ली सरकार को केजरीवाल को पुलिस हिरासत में निर्देश जारी करने से रोकने का निर्देश देने की मांग की गई थी। ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live Law Hindi पे आपको हिंदी में सारी ताजा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और केवल नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।